सत्स्री अकाल तुसी वेख रहे हो पंजाब मेल USA TV मैं संजीव यश्खना थोड़ा वेलकम करणा कैजूल टॉक्स दे विच उनीसो संतारी जदों पंजाब दी वंड होई जदों इनू कहिंदेने के पारत दी वंड होई पंजाब नू दो हिस्चें च्वाण दिता गया एक स्यासी लकीर खिच दिती गई एक लेंदा पंजाब हो गया एक चड़दा पंजाब हो गया तो नाल दी नाल बंडे गए लोक ओदर दे लोक एधर दे लोक ओदर दे लोक ओदर ते बहुत जादा असी जान दे हाँ मौत नावी होई हैं 10 लाख दे करीब एणी वड़ी संख्या दे विच कर दी किसे जंग दे विच भी मौत नहीं होई परे पुगतना पया पंजाब दी तरती नों सो जिमें असी जान दे हां के एन्य साल हो चुके ने इस वंड़नों पर आज वी साड़े दिला दे विच ओगल्ला बिलकुल ताजा ने जो बज़ुर्ग अज नई भी रहे पर उन्ना दियां दस्याँ या गल्ला साड़े विच ताजा ने पर उस वकत जो छोट पर आज बज़ुर्ग हो चुके ने उन्ना कोणों कहानियां सुनी दिया ने पुराने बज़ुर्गां कोणों बाबियां कोणों के कि में ओ पार्टिशन दे वेडे ओदरों एदर आये अपने परिवार दे नाड ते एदर दे लोग कि में ओदर गए बहुत जलम भी होए बहुत अत्याचार भी होए बहुत संताब पो गया पंजाब दी तरती ने ते नाड संताब पो गया साड़ी मां बोली पंजाबी ने क्योंकि पंजाब जदो दो हिस्याच वंडिया गया ता ओदर भी पंजाबी पंजाबी मां बोली ओदर भी ते पंजाबी मां बोली एद देख देयां कि किना साधी मां बोली नो टार्गेट कीता जान्दा है तो जित्थे पाकिस्तान दे विच वास्ते लोग पंजाबी बोल देने ठीक हो से तरह हिंदोस्तान दे विच वास्ते लोग पंजाबी बोल देने ते ज़दो आपस विच दोना मुलकाने लोकाने मुलाकात हों दी है तब पंजाबी वेची गाल करना ज्यादा पसांद कर देने क्योंकि दोना मुलकाने मां बोली पंजाबी है क्योंकि पंजाबी देटे डोई ए दोमे मुलकाने लोग जम्मे ने सो सानो सारे नो अपनी माँ बोली पंजाबी नड बेहत ब्यार है बेहत लगाव है और इसे ही प्यारी पाशा देवेच श्री गुरु गरंज साब दी। रचना होई है गुर मुकी जे देवेच बाणी डा संचार होनदा है अची सारे उस्ता अनंद लेने हां, सेध लेने हां, अपने श्री गुरु गुरन्च साप टो ता साड़ा खास लगाव, साड़ा खास प्यार है, अपनी माँ बोली पंजाबी देनाड ते जड़ों साड़ी मां बोली पंजाबी नो असी देख दे हां कि वो आदर सत्कार नहीं मिल रहा जो मिलना चाईदा है जो हिस्दा आदर सत्कार बन दा है इतिहास दे पंदे फरोल के देखिए उत्थे भी वो आदर सत्कार नहीं मिल या जो मिलना चाइदा है ता साड़े दिलनों बड़ा दुख होंदा है यूएनों ने एक लिस्ट दिती है कि ओ बोलियां जिडियां आउन वारे समझ खत्म हो सकदियां ने उस सूची देविच उन्हाने पंजाबी माबोली दाज जिकर भी कीता है पर 80 यकीन दो ओने हैं कि जिनना 80 पंजाबी लोग पंजाबी माबोली दो प्यार कर देए हैं एक पाशा कदे खत्म नहीं हो सकदी इस पाशा दा कदे अंत नहीं हो सकदा बलके एक पाशा होर तरق्की करेगी होर अग्येवदेगी दे दुनिया दे विच अपना ओ स्थान जरूर हासिल करेगी जो इस दा स्थान बनदा है क्योंकि ए पाशा गुरु साब दी पाशा है ए पाशा पंजाब दे, लोका दे, दिल दी, तरजमानी कर दी है इस करके इस पाशा दी उमर लम्मी है करें दी दुनिया तक ए पाशा जियों दी रहनी है अज पंजाबी मा बोली दी जो स्थिती है उदे वास्ते असी सब जिम्मेवार है सियासी लोग जिम्मेवार ने समाजिक लोग जिम्मेवार ने लेखक जिम्मेवार ने यूनिवरिस्टियां जिम्मेवार ने हर इंसान जो पंजाबी बोलदा है पंजाब विच रहींदा है ओ जिम्मेवार है कदेवे उस इलाके दे लोग तरक्की नहीं कर सकते जदों तक उस इलाके दी मां बोली दा विकास नहीं होंदा जदो तक पंजाबी दा विकास नहीं होंदा, ओदों तक पंजाबी दा विकास नहीं हो सकदा, पंजाबी लोकां दा विकास नहीं हो सकदा क्योंकि मा बोली देविच ही जदो असी कोई ग्यान हासिल कर दे हा, पामे स्कूल विच सिख्या हासिल कर दे हा, पामे कॉलज युनिवरस्टी देविच सिख्या हासिल कर दे हा, उच्च सिख्या हासिल कर दे हा, तां विकास ओदोई होएगा जदो असी मा बोली देविच पंजाबी बोली जा रही है साड़े माता जी पंजाबी बोल रहे ने पिता जी पंजाबी बोल रहे ने आड़े दो आड़े आड़े गवान दे सारे समाजिक लोग पंजाबी बोल रहे ने तब आवे असी मादे गर्ब विच हां तामी साड़े उस पंजाबी दा उस बोली द उस एखलाक दा उस प्यार मुहबत पाई चारे दा पूरा असर हो रहा है ते जदों असी जनम लेने हैं ता अपने नाल उस सारा असर नाल लेके जनम लेने हैं साड़े अंदर उस समाया होया होंदा है ता पंजाबी साड़े अंदर समाय होई है असी बने ही पंजाबी तो हां जियो जो असी अपनी मां बोली दे विच पड़ाई लिखाई कर दे हां, जियो जो असी ज्यान हासिल कर दे हां, अपनी मां बोली दे विच त्यों त्यों साड़ा मानसिक विकास हुंदा है, साड़ा बौधिक विकास हुंदा है, असी intelligent बन दे हां, ते विज्यान भी इस गाल होएगा उदे मांदी खुबसूरती वदेगी ओ एक चंगा इनसान बनेगा ते जो इनसान मां बोली दे विच अपनी पड़ाई लिखाई करदा है उस दी बुद्धी बहुत तेज हुंदी है क्योंकि अपने मांदे पाव परकट कर सकदा है ते मां बोली दे विच जनी अधार दे उत्ते पंजाबी दे अधार दे उत्ते असी बाकी होर कई पाशावा सेख सकदे हां क्योंकि साड़ा अधार मजबूत है साड़ा अधार साड़ी मां बोली है तक किसे भी खिते दे विच रहन वाले लोगपा में उनना दी मां बोली कोई होर ही क्यों ना होवे ओ वी जदो सिखे अपनी मा बोली दे विच लइन देने, अपने बच्चेयां दी परवरिश अपनी मा बोली दे विच कर देने, ता उनना दा बच्चा भी शार्प हो सकदा है, वो पारत दे किसे भी हिस्सेच रहन, वो कोई भी उनना दी मा बोली होगे, उसे बोली जदो उनना शिख्या दिती जान दी है तो एक शार्प स्टूडेंट बनता है intelligent स्टूडेंट बनता है तो उस दे अदार दे हुते ओ वड़ी तो वड़ी सिख्या हासित कर सकता है एक विग्यान ने सिद्ध कीता है इस करके विग्यान दी गाल नो मन दे होई असी माँ बोली नो अपनाईए माँ बोली नो असी अपनी सिख्या दा अधार बनाईए ताहीं असी विकास कर सकदे हाँ उच सिख्या भी सानू साथी माँ बोली चाहिए दी है कंप्यूटर दे उत्ते भी जदो असी इंटरनेट दे उत्ते पुड़ाई लिखाई कर दे हां ता साधियां यूनिवरस्टियां दा ए जिम्मा है कि ओ ऐस्तरां दिया साइट्स पणाओन जो सानु साधि मा बोली दे विच मिल सानु ऐसी आप पुस्तगा चाहे ओ डॉक्टरी दी पुस्तक है एंजीनरिंग दी पुस्तक है ओ भी सानु साधी मा बोली दे विच मिले सानु सारा material सानु सारा content साड़ी मां बोली च मिले अब एको फिर असी किनने काबिल doctor किनने काबिल engineer किनने काबिल professional बन दे हां किनने काबिल entrepreneur बन दे हां क्योंकि साड़ा विकास साड़ी मां बोली कर रही है सानु जनम देन वाली मां बोली ही सानु एक सही माणिया देविच प्रफेशनल सही माणिया देविच काम्याब सही माणिया देविच बिजनसमेन सही माणिया देविच एक आंट्रपेर्नियोर सही माणिया देविच एक किसान सही माणिया देविच एक सफल इंसान बना सकती ह संतां, सूफियां, पगतां, गुरुवां दी बोली है मा बोली पंजाबी पर अज लगदा है कि जिमें पंजाब दी मा बोली पंजाबी नहीं अंग्रेजी है क्योंकि जिन्हों अंग्रेजी नहीं हो दी उन्हों असी बड़ा नीमा समझ दे हां जो पंजाबी बोल दा है उन्हों असी कोई इज़त नहीं दिन दे इस साड़ी सोच बन चुकी है टीवी चैनल ना दे उत्ते असी देख दे हाँ जो कंजियूमरिजम है असी ओदे करके देख दे हाँ कि साड़ी मां बोली नो जो चटका लगा है जो नुकसान पहुंचिया है आज इस कंजियूमरिजम सोसाइटी दे विच ऐसा चटका पहला का दिनी लग गया क्योंकि असी देख दे हाँ कि पंजाबी नो परफुलित करन वासते पंजाबी दा विकास करन वासते ओ कुछ नहीं हो रहा जो होना चाहिदा सी क्योंकि इस कंजियूमरिजम ने पंजाबी माबोली नो, पंजाबी खाने नो, पंजाबी बाना मतलब पंजाबी लिवास नो, पंजाबी रेंट सैंड नो बहुत वड़ा तका मारया है एथो तक के जो साड़े पिंडा दा कल्चर है ओवी काफी हद तक खत्म हो चुका है क्योंकि यसी विदेशी बन चुके हैं अंदरों विदेशी पहनावा, विदेशी संगीत, विदेशी गीत, विदेशी खाना सानू जादा पसंद है सानू मा दे हत्थानिया बनिया हुई हैं पिनिया अज पसंद नहीं होंदी हैं सानू पीजे दे बर्गर जादा पसंद होंदे ने इस करके साड़ा खाना भी असी छड़ चुके हैं साड़ा पैंडना भी असी छड़ चुके हैं ते साड़ा गीत संगीत भी असी छड़ चुक जिम्हें ऐसी सा लेने हां, प्यास लगेते पाणी पीने हां, पुक्क लगेते रोटी खाने हां, ठीक ओस से तरह सानू अंदरो संतुष्टी दिन दिया, साधी मा बोली पंजाबी। ति एसी देख देहां कि ए जिम्हेवारियां साधे लेख का दिया ने, जिल्द ने साहत दी रचना करनी है, ति मा बोली नुब करोकरी पाचाउना हैं। पर साहित लिखनावार्य वी कई बर मा बोले नो अना जटल कार दिन दने अना आउखा कार दिनुन के आम बंदे नो इस समझना मुश्कल हो जानादा है कि तुसी कैकी रही हो आम पाशा देविच जो दो असी गाल करिये लोग पाशा देविच असी जदो गाल करिये ता असी अपनी पाशा नूँ होर ज़्यादा परसिद्ध बनाओ देने हां लोग का देविच असी होर ज़्यादा लोग का नूँ बोलन ला देने हां इसलई जदो असी लोग बोली देविच अपना साहित लिखते हां लोग पाशा दे वेच अपनी गाल केने हां त हसाधी लोग पाशा, मा बोली पंजाबी होर जादा परसिद्ध हुंदी है होर जादा लोग एश नों सेख देने बड़ी चंगी तरह सेख देने, बड़ी लगन ना सेख देने पर जासी देख रहे हैं कि आज दी पीडी पंजाब तो भी उदास है मा बोली पंजाबी तो भी उदास है पंजाब तो भी टोट रही है मा बोली पंजाबी तो भी टोट रही है देखे आजावेते अपने विर्से तो टोट रही है अपनी विरासत तो टोटे रही है अपनी जड़ा तो टोटे रही है अपने बज़र्गां तो टोटे रही है साड़े बज़र्ग साड़ा खजाना ने उनना कोल बहुत वड़ा तज़र्बा है जी वन्दा यसी यो तज़र्बा अपने लई नहीं लें दे क्यों कि ऐसी अपने बज़ुर्गां को बैंदे नहीं सनु अपनी पाशा अपनी माँ बोली पंजाबी चंग इतना बोलनी नहीं हो दी कराने विच भी ऐसी पंजाबी बोलने ची गोरेश कर दे है स्कूल नदे विच भी कई वार ऐसी देखते है कि यह स्कूल ने जिते पंजाबी बोलने दे उत्ते जुर्माना कर देता जानता है, फाइन कर देता जानता है, यह बहुत माड़ी गाल है, पंजाब दे अंदर, ऐस्तरा ना वतीरा, मा बोली पंजाबी दे नाल, यह बहुत ही चिंता दा विशा है, ते कराने वेट जदो ऐस ते बच्चे फिर दादा दादी नाना नानी बज़र्गां दे प्यार तो वांजे हो जान दे ने उनना दी सिख्या तो वांजे हो जान दे ने क्योंकि ऐसी बच्पन दे विच अपने बज़र्गा को बैके अनेका कहानिया सुन दे हां अनेका साखियां सुन देयां गुरू सहवान देयां अनेका बातां बजारतां सुन देयां उस सारियां मा बोली पंजाबी विच ने उस साड़ी विरासत ने उस साड़ी बुद्धी नो तेस कर दिया ने साड़ी मान नो सोना बुनाओ दिया ने सानु कमाल दी शक्सियाद दा इनसान बुनाओ दियाने पर जदो बज़र्गा कोड़ो ओँ खजाना पर जदो बज़र्गा कोड़ो ओँ खजाना सानु नहीं मिलदा साड़े बच्चे नहीं मिलदा ता असी बिल्कुल अंदरो नीरस हो जानने हैं साड़े अंदर कोई रस नहीं हुलना, खुश्क हुलने हाँ, साड़े अंदर कोई प्यार नहीं हुलना, चैद के पंडाबी ता ऐसे ने, कि राजा अंदेनो अपना बना अलायंदे ने, बेगानना कोई होंदा ही नहीं साड़े वास्ते पर जदों असी अपने बज़ुर्गा को नो टोट दे हां उन्हा कोड़ो ओ प्यार मुहबबत सानू नहीं मिलता ता ओ प्यार दी कमी साड़ी शक्सियत देविच ऐसी कोड़तन पैदा कर दें दी है कि असी बाकियां वास्ते भी कोड़े हो जाने हां ता दूजे लोग फिर सानू बसंद नहीं करते साड़े नेड़े नहीं लगना चौँदे इस करके जरूरी है कि बच्चेयां दी परवरिश मा बोली पंजाबी देविच कीती जावे ते कारदा महौल भी ऐसा ही बनाया जावे ऐसा सुरख्यत रख्या जावे कि कारदे महौल देविच बजुर्गा नू उनना दा स्थान मिले क्योंकि असी पंजाबी नू स्थान दे रहे हैं जो बन दा स्थान पंजाबी दा है उदे नाड़ी साड़े बजुर्गाना स्थान जुड़िया होया है उदे नाड़ी साड़ा सारे अदा स्थान जुड़िया होया है पामे बच्चे होन, पामे जवान होन, पामे औरता होन, पामे बजुर्ग होन ते ओदे नाड़ी साड़ा सारे अंदा सनमान जुड़या होया है साड़ी इज़त जुड़ी होई है इस करके इस पाशा नो लोग पाशा दे रूप देविच विक्सित करिए बिल्कुल सदारण सहज अवस्था देविच विक्सित करिए ताके वद तो वद लोग एदना जुडन, बोलन, सिखन, अपनाउन ते पंजाबियत दी पहचान बन के सारी दुनिया देविच नाम न खटन जदों तक कोई वी पाशा, लोग पाशा नहीं बन दी, ओधों तक उस पाशा दा विकास नहीं हो सकता तब पंजाबी पाशा लोग पाशा है, लोग इसनों पढ़ देने, एदेविच लिख देने, इसनों समझ देने, पंजाबी देविच सोच देने, पंजाबी देविच विचर देने क्योंकि पंजाबी पाशा, पंजाबी लोग पाशा, मात पाशा अपने आप दे विच पूरा सब्याचार है एसले, ऍनो ऐसे सहतकार चाही देने जो पंजाबी नूं सिमपल, सरल रूप देन, सहज रूप देन ताके हर इन्सान एस नूं अपना सके सानु ऐसे आगू नहीं चाहिए दे जो पंजाबी दे ना दे उते वोट मंगन ते फिर बाद विच सौं अंगरीज दी विच जुकन एवी गाल नी बन दी सो पूरी तरह नल पंजाबी अंदरों बारों पंजाबी सो एही है इस पाशा दी मानता एही है इस पाशा नू बर्णा सनमान देना एक पुस्तक दे विच जिकर मिलदा है कि एक बंदा अपने आखरी सा ले रहे है ते अपने देश नू याने के जिस तर्तिते उदा जनम होया उस तर्तिते उते प्या होया अपने देश नू आले दो आले नू देख रहे है ता उस विड़े रब तो की मंगदा कि मैंनों कोई ऐसा शक्स मिला दे इस विड़े जो आके मेरी मा बोली दे विच चार गल्ला करे ता मैं कमाँगा कि मेरे आखरी सा सुखाड़े हो गए सो इस तरह ने पावना है मा बोली दे लई एक होर जिकर मिलदा है कि एक इंसान जदो अपने पिंडों शेर जानदा ता अपने एक मित्तर नों मिलदा जो बहुत साल पहला उस पिंड तो उस शेर दे विच जाके वस्या सी ते उसनों मिलके वापस जदो आया अपने पेंड ता ओस बंदे दी माँ पुछ दी है, जो शैरच वसदा है कि मेरा पुत्र जदो तेन्यों मिलिया ता उसने केड़ी पाशाच तेरनाल गाल कीती ओ केंदा पेंड़ दी पाशाज ता गाल ने कीती ओ शेर दी पाशाज गाल कीती ते हो मा कहन्दी यह मेरा पुतर होन मेरा नी रहा, मैं नी समझ धिके मैं उनू कदे जम्मे आ है क्योंकि झेड़ा अपणी मा बोली नो पोल गया वो मानु पोल जावे कोई वड़ी गल नहीं है सो एसतरा दे उदारण सानु मिल देने माँ बोली नू लेके सो गल ए बन दी है कि दुनिया पर निया पाशामा सिखो दुनिया पर दा ज्यान हासिल करो पर अपनी माँ बोली वल कदे भी पिठ ना करो अपनी माँ बोली दा कदे भी अपमान ना करो अपनी माँ बोली नू बोलन वेच कदी भी शरम महसूस ना करो ते अपने बच्चयानू अपने परिवार नू भी तुसी कहो के पंजाबी माँ बोली नू अपनाओ ते एक सही अर्था दे विच जीवन जीवन दी पिर्थ पाओ सान उमीद है के एथवानु आज दियां साधियां कैजुल टॉक्स याने के वेलियां कलना जरूर पसांदाईयां होण गियां तुसी वी एसे तरही अपने परिवार दे विच अपने मित्रा दे नाड़ अपने रिष्टेदारा दे नाड़ वेलियां गलना जरूर करया करो हो सकता है ओधे विच्चों कोई कामदी गाल निकलावे जड़ी साधिस सार्यां दे काम आवे बहुत बहुत शुक्रिया के तुसी इस प्रोग्राम दा हिस्सा बने ऐसे तरहीं देखने रहो पंजाब मेल USA TV सच्छी अकाल